अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब खैरियत से होंगे। ओके, तो लास्ट वीडियो में आपको याद है हमने वेन डायग्राम्स पढ़ी थी, जिसके अंदर मैंने आपको शेडिंग सिखाई थी, चीज़ें बताई थी, ठीक है। सारा गेम सिर्फ किस चीज़ का है? इन नोटेशंस का है। सारा गेम जिसको ये नोटेशन समझ में आती है, ही इज़ द बेस्ट। अब सिनेरियो क्या है, इस लेक्चर का मकसद क्या है, इस वीडियो का मकसद क्या है? इस वीडियो का मकसद ये कि जब मुझे नोटेशन दी गई हो तो फिर मैं वेन डायग्राम कैसे बनाऊं। मैंने उसमें सारी वेन डायग्राम बेसिक बता दी थी कि यार ऐसे आती है, इसका ये कलरिंग होती है, इसकी वो कलरिंग होती है। लेकिन देखो एग्जामिनर है ना, एग्जामिनर एग्जामिनर की आदत है ट्विस्ट मारना, तो ट्विस्ट मारने वाले शख्स को फिर हम उसी तरह डील करते हैं। कैसे डील करते हैं अब आप देखिए। क्वेश्चन नंबर वन अगर देखो तो वो कह रहे हैं ए यूनियन बी इंटरसेक्शन। दो बातें बता रहा हूं, जब ये कॉम्प्लीमेंट आता है, जब ये complement A union B complement, complement जब आता है तो क्या गेम खेलते हैं। सबसे पहले देखो मेरी एक आदत है, मैं क्या करता हूँ, बेसिकली हमें कलर करना है ना, तो हमें पहले तो इसने ये दिया होगा ए बी, मैं मैं दोनों को अलग अलग कर दूंगा, मैं दोनों को अलग अलग कर दूंगा। क्या मतलब सर अलग अलग कर देंगे? पहले मैं ए को शेड करूंगा, इसमें बोलूंगा यार ए पार्ट तो ये रहा पूरा, ए पार्ट तो सर जी ये रहा पूरा। फिर मैं बोलूंगा यार इसके अंदर जो बी कॉम्प्लीमेंट है ना सर, बी कॉम्प्लीमेंट का मतलब है ए का ये पूरा हिस्सा। एक मिनट एक मिनट, जब भी कॉम्प्लीमेंट जब भी कॉम्प्लीमेंट के बराबर में साइन यूनियन का होगा तो फिर बी के अलावा फिर मैं सब जगहों पे करूंगा। मैं फिर ये बात रिपीट कर रहा हूं, जब भी कॉम्प्लीमेंट के बराबर में यूनियन होगा तो उसको छोड़ के मैं सब जगह करूंगा, चाहे वो मुझे बाहर ही कलर क्यों ना करना पड़ जाए। अब मेरा फाइनल आंसर क्या होगा? मेरा फाइनल आंसर क्या होगा? मैं गया, मैंने कहा यार ए और बी, फाइनल आंसर देना है ना, मतलब ये आंसर देना है ना। मैंने पहले ये हिस्सा अलग किया, ये हिस्सा अलग किया, इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या है? यूनियन। यूनियन कहता है कि सारे एलिमेंट्स उठाओ, मतलब ये सब जिस पे शेडिंग हुई हुई है ये भी उठा लो, पहले तो ये सारा उठा लो। अब इनमें कहाँ शेडिंग हुई है, बाहर शेडिंग हुई है, ये भी उठा लो। बी पे शेडिंग नहीं हुई हुई, बी के एलिमेंट्स किसी के पास नहीं है, बी के एलिमेंट्स उठाने ही नहीं है, खत्म हो गई बात। ठीक है, बात समझ में आई? यूनियन में क्या कहते हैं? यूनियन में यही होता है ना कि कॉमन भी उठाओ और बाकी सारे एलिमेंट्स उठाओ। कॉमन तो इनमें ये हिस्सा और ये हिस्सा था, ये तो मैंने उठा लिया था, लेकिन जो बचा है वो भी कलर करो। ये बाहर का बचा था और ये छोटा सा हिस्सा बचा था, जो मर्ज्ड हिस्सा है वो मैंने कलर कर दिया। तो this is A union B complement. Complement समझ में आ रही है या नहीं? ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, कुछ नहीं करूंगा, वही दो पार्ट्स में ब्रेक करूंगा। बनाई एक डायग्राम, मैंने कहा यार सर ये होती है, ये होती है, ए कॉम्प्लीमेंट होता है सर ये, बराबर में क्या है? इंटरसेक्शन। अब मैं बाहर नहीं जाऊंगा, अब मैं बाहर कलर नहीं करूंगा। यहां मैंने क्या हरकत की थी, बी कॉम्प्लीमेंट ने बाहर भी कलर कर दिया था, इसलिए किया था। अब सुनो, यूनियन में नहीं कर रहा, इंटरसेक्शन में कर रहा हूं। यूनियन बोलता है, यूनियन बोलता है, इंग्लिश की वर्डिंग समझना, ईदर बी, ईदर का वर्ड यूज करता है। सुनना, ये कह रहे हैं कि नॉट बी, बी नहीं, बाकी रेस्ट एवरीथिंग, बी नहीं रेस्ट एवरीथिंग, क्योंकि यूनियन लगा है मेरे साथ। इंटरसेक्शन बोलता है not in A, not in A, in, वो इन का वर्ड यूज करता है, not in A but in the other sets. यहां वो सेट्स की बात कर रहे हैं, यहां कह रहे हैं सब पे कर दो मुझे छोड़ के। हाँ समझ में आ रही है? बी, अब बी भी तो शेड करना है। मैंने कहा सर बी ये ले, बी पूरा शेड कर दिया। अब इस ए कॉम्प्लीमेंट और ए, ए, बी के बिटवीन क्या रिलेशन है? क्या रिलेशन है सर? इंटरसेक्शन का। तो कॉमन पार्ट कौन सा है? यही पार्ट यहां पे भी कॉमन है, सिर्फ ये पार्ट कलर कर दूंगा, बस इतनी सी बात, खत्म। ठीक है, ओके। आओ, ये क्या कह रहे हैं? A complement intersection B complement. हाँ अलग अलग कर दूं? ए कॉम्प्लीमेंट मतलब सर ये पार्ट, बाहर वाला पार्ट करूं, वेरी गुड वेरी गुड। बाहर वाला पार्ट सर इसलिए नहीं करो क्योंकि यहां पे क्या आ गया? इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन कहता है, इस वक्त ही कह रहे हैं कि नॉट इन ए, ए के अंदर नहीं, रादर देन सेट जो दूसरा हमें दिया हुआ है, बस। बी कॉम्प्लीमेंट ये पार्ट आ गया सर। अब गेम चेक करो, अब गेम चेक करो, ये देखो इसमें कॉमन क्या है? कॉमन है कुछ? नहीं है सर कॉमन। सर जी जब कॉमन नहीं है तो मैं क्या करूं? कुछ नहीं कर सकते इस फिगर के अंदर आप, कुछ नहीं कर सकते इस फिगर के अंदर आप। ठीक है, ओके है, बात समझ में आ रही है? Very good. Number four, A symmetric B. ये क्या था? ये सिमेट्रिक डिफरेंस। सर ए के एलिमेंट उठाओ, बी के एलिमेंट उठाओ, लेकिन दोनों के जो कॉमन है वो मत उठाओ। तो मैं गया, मैंने कहा यार ए और बी, ए के एलिमेंट उठाओ, बी के एलिमेंट उठाओ, लेकिन कॉमन को नहीं उठाओ। ऐसा ही है, यही बताया था भाई। जिंदा है प्लीज यार, टेंशन चाहिए, थोड़ी सी अटेंशन चाहिए। A difference B complement, break कर दो यार। ए तो तुम्हें पता है ए पूरा होगा, मतलब ए तो कुछ इस तरह होगा। सर ए तो आप पूरा कलर कर देंगे। सुनना आप मेरी बात गौर से सुनना सर, लेकिन आप जो हैं वो बी कॉम्प्लीमेंट क्या करेंगे? बेटा बी कॉम्प्लीमेंट का मतलब ये है कि मैं ये हिस्सा क्लियर कर दूंगा, लेकिन अब अब ना तो यूनियन है और ना तो इंटरसेक्शन है, तो सिंपल बी कॉम्प्लीमेंट को मैं क्या मानता हूं कि यूनियन, हाँ नहीं, यूनिवर्सल माइनस बी, यूनिवर्सल में से बी को निकाल दो, बाकी पूरे यूनिवर्स को क्लियर कर दो, कलर कर दो। तो बी को निकालना है, बाकी सबको कलर करना है। देखो अभी वो वाली प्रॉपर्टी नहीं लगा रहा मैं, यूनियन और इंटरसेक्शन नहीं है यहाँ पे। अब अब ए आ गया, बी कॉम्प्लीमेंट आ गया। डिफरेंस ये कह रहा है कि ए के एलिमेंट्स तो लो, मगर बी कॉम्प्लीमेंट का एलिमेंट कोई भी नहीं होना चाहिए। अच्छा अच्छा भाई, अच्छा ए के एलिमेंट्स लूं लेकिन बी कॉम्प्लीमेंट यहां पे कर लूं इसको मैं, इसका फाइनल आंसर मैं यहां पे लिख दूं, यहां बॉक्स बना के। वो कह रहे हैं ए के एलिमेंट लो लेकिन बी कॉम्प्लीमेंट एक भी खबरदार नहीं आना चाहिए। मैंने कहा देखा यार ए का पूरा सर्कल हुआ है, यहाँ पे ए का इतना पार्ट नहीं हुआ, चलो ये पार्ट तो बी में नहीं है, ये तो फौरन जल्दी कलर करो यार। और बी कॉम्प्लीमेंट बाहर के एलिमेंट्स तो लेने ही नहीं क्योंकि बी कॉम्प्लीमेंट के पार्ट है, बी कॉम्प्लीमेंट तो लेना ही नहीं है मुझे। ये पार्ट हो गया तुम्हारा, बस ये गेम करना था और कुछ भी नहीं था। ये करवाने का मकसद ये था कि आप लोगों को डायग्राम की शेडिंग आनी चाहिए जब नोटेशन आती है तो। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है, ओके है।
परफेक्ट। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में और वीडियोस के साथ और अच्छी चीज़ों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।